बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Eight class, welcome to science class. Unit number one, human organ system का topic internal structure of kidney जो है वो आज हम अंडरस्टैंड करेंगे, डिस्कस करेंगे। First of all we will recall our yesterday's lecture, which one is excretory system. Excretory system के बेसिक पार्ट्स जो हैं वो कल हम डिस्कस कर चुके हैं, उन्हें एक दफ़ा रिकॉल करते हैं। तो एक्सक्रीटरी सिस्टम में फोर जो हैं वो बेसिक ऑर्गन्स जो हैं वो शामिल होते हैं, ठीक है, वो इन्वॉल्व होते हैं। वो कौन कौन से हैं? First one is kidney, second one is ureter, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास होता है यूरिनरी ब्लैडर और लास्ट पार्ट है यूरिथ्रा। तो किडनीज के बारे में हम पढ़ चुके हैं। वन पेयर ऑफ किडनी जो है हमारी बॉडी में प्रेजेंट है, ह्यूमंस की बॉडी में वन पेयर प्रेजेंट है, ठीक है। Left kidney and right kidney, एक लेफ्ट साइड पे प्रेजेंट है, दूसरी राइट साइड पे प्रेजेंट है, ठीक है। और किडनी के बारे में हम पढ़ चुके हैं, बीन शेप है, डार्क ब्राउन इन कलर है, ठीक है। और इनका काम क्या है? यूरिन फॉर्मेशन, यानी यूरिन फॉर्मेशन जो है वो किडनी में होती है। नेक्स्ट, हर किडनी से हमारे पास एक ट्यूब अराइज होती है जिसे हम कहते हैं यूरिटर, और इस फाइन ट्यूब का काम क्या है कि ये यूरिन को किडनी से ट्रांसपोर्ट करवाती है हमारे ब्लैडर में। नेक्स्ट हमारे पास जो ब्लैडर है उसका काम है, यह ये एक मस्कुलर ऑर्गन है, मस्कुलर सैक है, ठीक है, मसल्स का बना हुआ एक सैक है जिसमें यूरिन जो है वो स्टोर होता है। और एट द एंड एक ओपनिंग मौजूद है at the end of excretory system जिसे हम कहते हैं यूरेथ्रा, और उसका काम है यूरिन को हमारी बॉडी से रिमूव करवाना। आज का जो बेसिक हमारे पास टॉपिक है वो है किडनीज का, यानी अगर हम देखें तो बाहर से देखने पे हमें किडनी जो है वो किस तरह से नज़र आती है, लेकिन अंदर जो है वो कौन कौन सी स्ट्रक्चर जो हैं वो इन्वॉल्व होती हैं। तो बेसिकली हम इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ किडनी जो है वो आज डिस्कस करेंगे। थ्री मेन रीजन्स हैं, ठीक है, किडनी की इंटरनल स्ट्रक्चर, यानी इंटरनल का मतलब होता है अंदरूनी। अंदरूनी तौर पे हमने देखना है कि हमें किडनी में कितने रीजन्स, कौन-कौन सी स्ट्रक्चर्स जो हैं वो नज़र आती हैं। एक्सटर्नली तो हमें जो किडनी है वो इस तरह से नज़र आएगी, ठीक है, ये एक्सटर्नल व्यू है हमारे पास और ये इंटरनल व्यू है, ठीक है। इंटरनली हमारे पास जो किडनी है उसके थ्री मेन रीजन्स हैं, ठीक है। नेम कॉल करें, renal cortex, Renal medulla and renal pelvis. ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं कि फर्स्ट वन यानी आउटर मोस्ट रीजन को हम क्या कहते हैं, मिडल रीजन को क्या कहते हैं, इनर रीजन को क्या कहते हैं। तो जो आउटर मोस्ट रीजन है किडनी का उसे कहते हैं रेनल कॉर्टेक्स। फॉर एग्जांपल अगर आप ये डायग्राम में देखें तो हमारे पास ये जो आउटर रीजन नज़र आ रहा है इसे हम कहते हैं रेनल कॉर्टेक्स। और मिडल रीजन जो है, ठीक है, मिडल मतलब दरमियानी, दरमियानी जो हिस्सा है उसे हम कहते हैं रेनल मेडुला। और उसमें आप लोगों को ये छोटे छोटे कॉन शेप कॉनिकल मैसेज जो हैं वो नज़र आ रही हैं। ठीक है, इन मैसेज को कहते हैं renal pyramids. Renal pelvis is the inner area. ठीक है, अब जो लास्ट एरिया है उसे कहते हैं रेनल पेल्विस। ठीक है, जैसे ये एरो में आपको नज़र आ रहा है कि ये कॉन्स जो थी वो रेनल मेडुला का हिस्सा है, लेकिन इनर जो पार्ट है उसे हम कहते हैं रेनल पेल्विस, जहां यूरिन जो है वो ड्रेन किया जाता है। Then urine is passes into ureter. अब हमें पता है हर किडनी से ये जो है एक ट्यूब अराइज हो रही है, इस ट्यूब को कहते हैं यूरिटर। जब यूरिन जो है वो बन चुका है किडनी में तो यूरिटर के थ्रू जो है वो यूरिनरी ब्लैडर में ट्रांसफ़र करवा दिया जाता है। ठीक है, आज का जो हमारा टॉपिक है वो इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ किडनी ही है। तमाम स्टूडेंट्स ने इस लेक्चर को अच्छे तरीके से गौर से जो है वो सुने और then इसकी याद करने के बाद प्रैक्टिस करें और जी सूट पे सेंड करें। सेकंड वन, एक और काम आप लोगों ने करना है कि ये जो हमारे पास स्ट्रक्चर ऑफ नेफ्रॉन है, हमारा अगला टॉपिक जिसे हम इंशाल्लाह डिटेल में कल डिस्कस करेंगे, इसकी डायाग्राम की दो दफ़ा जो है रफ नोटबुक पे प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, ताकि कल जो है वो लॉन्ग क्वेश्चन के सामने इजीली ड्रा की जा सके। Thank you, अल्लाह हाफिज़।